Dharmaraj Cheralathan has been appointed as a new head coach of Tamil Thalaivas. जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना है, हमारे चेरलाथन अन्ना pro kabaddi में वापस आ चुके हैं एंड किस तरीके से आए हैं कोच के रोल में हमें देखने को मिल जाएंगे pro kabaddi season 11 में। एंड ये अनाउंसमेंट में एक खास चीज़ ये है कि tamil thalaivas की टीम ने एक लोकल मैन को ही अपॉइंट किया है एंड tamil thalaivas के लिए काफ़ी बड़ा पॉजिटिव न्यूज़ है because Tamil के प्लेयर्स अब ज़्यादातर tamil thalaivas से खेल सकते हैं। अब इसके बारे में आगे बात करेंगे। अभी फिलहाल के लिए ये क्लियर हो चुका है कि dharmaraj cheralathan tamil thalaivas के कोचिंग का हिस्सा रहने वाले pro kabaddi season 11 के लिए एंड इनको जिम्मेदारी दे दिया गया है कि tamil thalaivas की टीम अपना पहला pro kabaddi का ट्रॉफी उठाएगी सीजन 11 में। क्या हो पाएगा, आइए जानते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जिन्होंने भी हमारे TELEGRAM चैनल को ज्वाइन नहीं किया फटाफट ज्वाइन कर लीजिए। जैसी अपडेट आया वो मैंने आपको TELEGRAM पे शेयर कर दिया है एंड ऐसी और भी बड़े अपडेट्स एंड एक्सक्लूसिव अपडेट्स आपको हमारे TELEGRAM चैनल पे सबसे पहले देखने को मिल जाएगा। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है या फिर आप TELEGRAM पे जाके at the rate sports universe seven search करके फटाफट ज्वाइन कर सकते हो। बात करते हैं कि ये अनाउंसमेंट कब हुआ। कल के दिन tamil thalaivas की टीम ने एक छोटा सा वीडियो क्लिप शेयर किया था एंड उसमें हैशटैग से ही पता चल गया कि टीटी कोच यानी कि tamil thalaivas का कोच अनाउंसमेंट होने वाला है। एंड आज के दिन एक और वीडियो पोस्ट किया जिसमें जो कोच का फेस था वो थोड़ा सा ब्लर था, आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हो एंड साफ साफ ये क्लियर हो चुका है कि हमारे चेरलाथन अन्ना है एंड ये होने वाले हैं tamil thalaivas के नए head coach PKL 11 के लिए। तो tamil thalaivas फैंस के लिए गुड न्यूज क्यों है, मैं आपको बता दूं, dharmaraj cheralathan तमिलनाडु से है, तमिलनाडु के कबड्डी प्लेयर है and tamil thalaivas Tamil Nadu base ही पीकेएल फ्रेंचाइज है, तो तमिल के प्लेयर्स ज्यादा dharmaraj cheralathan स्काउट कर सकते हैं, ऑक्शन में खरीद सकते हैं, एनवाईपीज को साइन कर सकते हैं एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर्स को रिटेन भी कर सकते हैं। अभी रिसेंटली एक कबड्डी मैच हुआ था आधा महीने पहले आप कह सकते हो एंड उसमें फोटोज निकल के आ रहे थे कि dharmaraj cheralathan उसमें कोचिंग करते हुए दिख रहे tamil thalaivas के प्लेयर्स को। तो ये कह सकते हैं कि ये पहले से ही बात चल रहा था कि dharmaraj cheralathan को एज अ कोच अपॉइंट किया जाएगा एंड पहले ये क्लियर हो चुका था कि अशन कुमार का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो यहाँ पे रद्द हो चुका है एंड इस बार नए head coach देखने को मिलेगा एंड ऐसा ही हुआ, dharmaraj cheralathan tamil thalaivas के नए head coach हो चुके हैं। अभी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुआ है लेकिन उस वीडियो से कंफर्म हो चुका है कि यही हो गए। जब तक आप वीडियो देख रहे हो शायद से ऑफिशियल अनाउंसमेंट कर दे tamil thalaivas की टीम। अब ये मेरा इनिशियल रिएक्शन है एंड इस पे अभी बहुत कुछ कहना बाकी है, अब इस पे डिटेल में बाद में बात करेंगे, लेकिन इन शॉर्ट में आपको कहूँ तो dharmaraj cheralathan एक बहुत ही एक्सपीरियंस प्लेयर है एंड कोच भी आप कह सकते हो। हरियाणा स्टीलर्स से, तेलुगु टाइटंस से, Bengaluru Bulls, Puneri Paltan, Patna Pirates, U Mumba and Jaipur Pink Panthers के टीम से pro kabaddi खेल चुके हैं, तो इनके पास काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस है एंड नॉलेज भी काफी ज्यादा होगा लोकल प्लेयर्स का, जिससे tamil thalaivas की टीम एक एक्चुअली tamil thalaivas की टीम बन सकती है। अब असिस्टेंट कोच कौन होगा ये भी एक बड़ा क्वेश्चन निकल के आ रहा है। अब शायद से जीवा कुमार हो सकती है, सुनने में आ रहा है। अब देखते हैं असिस्टेंट कोच के ऊपर भी अनाउंसमेंट tamil thalaivas की टीम जल्द ही करते हुए दिख सकती है। अब जो भी अनाउंसमेंट होगा वो मैं आपको TELEGRAM पे सबसे पहले शेयर कर देने वाला हूं। मैं थोड़ा सा शौक हूं एंड काफी ज्यादा खुश हूं कि dharmaraj cheralathan pro kabaddi में वापस आ चुके हैं। एंड अब देखते हैं कौन कौन से प्लेयर्स को रिटेन करते हैं। बाय द वे जो आज का वीडियो क्लिप tamil thalaivas की टीम ने शेयर किया है उसमें कुछ प्लेयर्स हमें देखने को मिल रहे हैं। अब लोग अज्यूम कर रहे हैं कि वो प्लेयर्स रिटेन होते हुए दिख सकते हैं। अब देखते हैं क्या होता है, उस पर भी वीडियो आपको कल या फिर परसों देखने को मिल जाएगा। अब आपको क्या लगता है कौन कौन से प्लेयर्स रिटेन होने वाले, आप अपने थॉट्स एंड रिएक्शन इस अपडेट पे शेयर कर सकते हो कमेंट सेक्शन में। एंड अभी फिलहाल के लिए pro kabaddi का ऑक्शन कब होने वाला है इस पे भी अपडेट आया है, वो जानने के लिए आप लेफ्ट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो। एंड राइट साइड पे रिटेन प्लेयर्स का सीरीज अब स्टार्ट कर दिया है, वो वाला वीडियो देखने के लिए आप राइट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो। तब तक मिलते हैं उसी वीडियोस में। Thanks for watching.